आज हम बटर चिकन बनाएंगे इसे मुर्ग मखनी भी बोलते हैं इसके लिए हमने एक कीलो चिकन लिया है अद्रक का पेस्ट जीरा पॉडर गरम मसाला लाल मिर्च पॉडर नमक लेमन जूस लसन का पेस्ट काली मिर्च का पॉडर ये दो बड़े प्यास जो मैंने कुप पाइनली इसे मैंने ग्राइंड कर लिया हैं टोमेटो प्यूरी ये हमने घर में बनाया है इसे हमने दो टेमाटर को अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लिया हैं दही और हमें चाहिए बटर और फ्रेश क्रीम और चार से पांच हमें ये हरी मिर्च चाहिए अब आईए बनाने स्टार्ट करते हैं ये कडाई में हमने पहले से थोड़ा सा तेल डाला है डारेक्ट हम मखण डालेंगे तो मखण हमारा जल जाएगा अब इसी में हम मखण डाल देंगे और इसे हम गरम होने देंगे मखण हमारा अच्छी तरीके से गरम हो गया है अब इसी में हम दो तेज पत्त डाल देंगे और इसी में हम ये सारा चिकन अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे जब तक ये हमारा ब्राउन कलर नहीं आ जाता इसे हम इसी तरीके से फ्राई होने देंगे ये देखिए चिकन हमारा ब्राउन हो गया है अब इसमें हम सारे मसाले डालेंगे अद्रक का पेस्ट लसं का पेस्ट जीरा पॉर्डर काली मेर्च पॉर्डर लेमन जूस लाल मेर्च पॉर्डर नमक हम थोड़ा डालेंगे क्यूंकि बटर में भी नमक रहते हैं इसे चक्कर जितना और ज़ूरत होगा आप डाल सकते हैं अब इसी में यह प्यास डाल देंगे टोमेटो प्यूरी दही अब इसे हम अच्छी तरीके से चलाकर पांच मिनिट इसे हम ढख देंगे पिर क्या करना है मैं आपको बताती हूं अब इसे हम अच्छी तरीके से मिला दिये अब इसे हम पांच मिनिट के लिए इसे हम ढख दे तिर पांच मिनिट बाद इसे हम देखते हैं अब इसे हम खोल कर देखते हैं यह वेके सारा बटर हमारा देखे सरफेस प्याग गया है अब इसी में हम क्रीम डाल कर इसे हम पांच मिनिट और पकाएंगे थोड़ा क्रीम हम बचा लेंगे उपर देकोरेशन के लिए अब इसे में गरम मसाला डाल देएंगे ऐसे ढ़क कर अच्छी तरिके से दस मिनिट लो फ्लेम पर रख देंगे आंकर पखने के लिए अब इससे ढख देते हैं अब इसे हम खोल के देखा हैं है यह को आप इसी तरीके से बेंके खूल कर 2 मिनट रिखें겠। करणाया चिकन भून गया है अब इसे में अरी मेर्च डाल करणे अब इसे भात से ढरे यह टांसे लोख लें कर दो मिनट के लिए भाते हैं इसके बारम RAW इसे हम ढख गए हैं दो मिनिट हो गए हैं यह देखिए हमारा बटर चिकर बनकर बिल्कुल रेडी है अब ग्यास को अम आफ कर देते हैं अब मैं आपको डिशाउट करके दिखाती हूँ यह हमारा बटर चिकर बनकर रेडी है मुझे कॉमेंट्स करके जरूर बताएं आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी मेरे इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकाउन को प्रेस करना न भूलें इससे मेरी नई नई वीडियो आपको मिलते रहेंगे अल्ला आफिस